दिसम्बर मा शुरू होते ही कई दिनों से आस्मान में छाई कोहरे के बाद रवीवार को सूरेदेव का दर्शन मिला सारवजनिक आउकाश रवीवार का दिन होने की वज़ा से और सारवजनिक स्थानों और मार्केटों में लोग निकल कर जम कर धूप का लुफट उठाया और अपनी दिन चर्या में से कुछ समय निकाल कर पीने धूप का आनंद लिया आपको बता दें लगबख चार दिनों से आस्मान में कोहरा चाया हुआ था और गलन भी बढ़ गई थी लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे थे धूप निकलने से लोग अपने घरों से बाहर निकले और अपने जरुरत की चीजों की खरदारी करते नजर आए इस स अब लाओ लाओ लाओगो कि इह अजर इनकी करो दो जर दो कि अजिए कर दोस्य कि शोस्य कर दो जर दोस्य कर सकती है शेखर निकला है बहुत ही अच्छा लग रहा है क्योंकि चार दिन से काफी क्वेरेक होजे से परसानिया हो रहा था लोगों को और अभी तक तो सुवह से लेके अभी मौसम विभाग भी बोला है कि बहुत ही अच्छी रहेगा दो तीन तक ऐसा ही माहल है बहुत ही अच्छी दोलत तारिक के शाती मुलब से ताउने यहीं वहरा पड़ेगा जी ऐसा तो होने वाला है अब देखे क्या होता है लेकिन भगवान के किरपा रहा तो भाई अगर ऐसे दूप होता बहुत अच्छा लगेगा लेकिन अब क्या किया जाएगा उपर वाली की देन है रदीप कु प्रणा से बेदूरी रहेगा इतने दिन वाद आप बर से निकले बाहर हम तो अभी पिलाल दो दिन पे निकले हैं घर से बाहर अब आने वाले दिने में और सिपलार की चिताने इसमों बशाब के रहा है क्या किया जाएगा पचाव रखा जाएगा अपने हिसाब से जो है क करोना है माक्स लगा कर रहना है घर में रहना है खंड से भी बचना है जो है